सो, ये भी कोई नया टॉपिक नहीं है, ये भी जो चीज़ है वो resistance से ही कनेक्टेड है, बराबर। और हमको ऐसा लगा कि पिछले तीन वीडियो से जब से हमने ओम्स लॉ स्टार्ट किया है, ये कहीं ना कहीं सारी बातें resistance के अराउंड ही हो रही है, बराबर। इसका सिग्निफिकेंस ही इतना इंपॉर्टेंट है, it is very important topic. तो यहाँ पर हम जानने वाले हैं कि factors which affects the resistance of the conductor, कौन-कौन से फैक्टर्स हैं जो कंडक्टर के resistance को अफेक्ट करते हैं। तो वो तो जानते हैं हम लोग, चार फैक्टर्स हैं, बराबर है। अब ये चारों फैक्टर्स कैसे करते हैं वो देख लेते हैं, इज दैट क्लियर? तो अब यहाँ देखते हैं कि the resistance of the conductor is directly proportional to length. जो कंडक्टर है जिसमें करंट बहने वाला है, करंट फ्लो होने वाला है, उसका लेंथ जितना बढ़ेगा resistance भी उतना ही बढ़ेगा।
बढ़ेगा।
लेंथ डबल होगा resistance डबल होगा, लेंथ ट्रिपल होगा resistance ट्रिपल होगा।
डबल होगा। ट्रिपल।
तो लंबा वायर, जितना लंबा वायर उतना ज़्यादा resistance. दूसरा है area of cross section, thickness of the wire. क्या है दूसरा?
ठीक है।
थिकनेस ऑफ द वायर। इसमें जो रिलेशन है वो इनवर्स है, यानी जितना मोटा वायर उतना कम Resistance, बराबर।
resistance.
ये इसी का वजह है कि देखो वायर के जो थिकनेस होते हैं ना वो अलग-अलग डायमीटर्स या अलग-अलग रेडियस के होते हैं, करेक्ट है। तो नॉर्मली जो नॉर्मल कनेक्शन में जो वायर लगते हैं जैसे फ़ैन के लिए, लाइट के लिए, वो थोड़ा थिन वायर भी चलता है। लेकिन वही जब हम लोग हैवी अप्लायंसेस को इस्तेमाल करेंगे जैसे एसी हो गया, बराबर, तो यहाँ पर जो वायर का थिकनेस होता है वो थोड़ा कंपेरेटिवली थोड़ा थिकर होता है, बराबर, क्योंकि यहाँ पर जो इन अप्लायंसेस की नीड है, रिक्वायरमेंट है, बराबर, वो काफ़ी ज़्यादा है, और ज़्यादा है तो वहाँ पर जो लोडिंग होगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा, और लोडिंग ज़्यादा होगा तो resistance बढ़ेगा, जिसकी वजह से हीटिंग बढ़ सकती है और वायर की मेल्टिंग के चांसेस हो जाते हैं, जिससे कुछ, अ, शॉर्ट सर्किट टाइप कुछ चीज़ें मिसहैप हो सकता है। तो इसी चीज़ को अवॉइड करने के लिए जो थिकनेस है उसको मोटा किया जाता है। यानी आप ये समझ लो थिकनेस ऑफ द वायर ज़्यादा होगा तो उसका resistance कम होगा, तो उसके ऊपर कम लोड गिरेगा। ये बात है समझ में? यानी कि एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपने कम किया तो resistance क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा।
जाएगा।
एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन आपने ज़्यादा किया तो resistance क्या होएगा,
कम हो जाएगा।
कम हो जाएगा।
कम हो जाएगा। समझ में आया क्या? Area of cross section thickness की बात है, यानी आ-, आपने डायमीटर में बदलाव किया तो एरिया में बदलाव होगा कि नहीं होगा?
हाँ।
होगा। अगर आपने रेडियस में बदलाव किया तो एरिया में बदलाव होगा कि नहीं होगा?
होगा।
होगा। यानी कि आपने अगर डायमीटर को चेंज किया, अगर आपने डायमीटर को चेंज किया, कितना डबल किया, तो, तो resistance कितना हो जाएगा?
हाँ।
एक मिनट,
डबल की।
यहाँ पर भाई एरिया क्या होगा, पाई आर स्क्वायर
हाँ।
हाँ।
या pi D square by four.
हम्म।
तो resistance और डायमीटर का जो रिलेशन होगा भाई वो क्या होगा? R is inversely proportional to one upon diameter का स्क्वायर। तो डायमीटर को अगर हमने डबल किया तो डबल का स्क्वायर फोर, और इनवर्स रिलेशन है तो फोर का उल्टा वन फोर्थ। ये बात को समझो आप लोग, चाहे डायमीटर चाहे रेडियस, चाहे, अच्छा वो मैं एक साथ बाद में लिख लेता हूँ जब फॉर्मूला मैं आपको फ्रेम करके दूँगा, अभी बता रहा हूँ मैं, आप, आप दिमाग से समझो इस चीज़ों को। चाहे डायमीटर चाहे रेडियस, ये जब डबल होंगे तो डबल का स्क्वायर कर दो, क्या कर दो स्क्वायर, क्या कितना आंसर फोर, तो वो चार गुना से बढ़ेगा, कम होगा, वो फोर टाइम से कम होगा, यानी क्या हो जाएगा resistance क्या हो जाएगा वन फोर्थ। अगर रेडियस और डायमीटर डबल हुआ तो डबल का स्क्वायर फोर और वो क्या हो जाएगा वन फोर्थ। अगर रेडियस और डायमीटर हाफ हुआ तो हाफ का स्क्वायर क्या होगा
One by four.
One by four, तो वो और फोर का उल्टा, वन बाई फोर का उल्टा करो फोर, तो फोर टाइम से बढ़ेगा। Is that clear? समझ में आया? हाँ, we will come to that, आप लोग उसको प्रॉपर डिटेल में करेंगे, लेकिन अभी फिलहाल तो समझाना। ओके गाइस, दूसरा नेचर ऑफ द मटेरियल। तो nature of the material mathematically कुछ चेंज नहीं कर रहा है, जैसे एरिया चेंज कर रहा है, लेंथ चेंज कर रहा है, डायमीटर चेंज कर रहा है, रेडियस चेंज कर रहा है, तो इसको हम लोग मैथमेटिकली स्टडी कर सकते हैं, पर नेचर ऑफ द मटेरियल को हम लोग कुछ मैथमेटिकली स्टडी नहीं करेंगे भाई, क्योंकि नेचर है मटीरियल का। अगर मान लो सिल्वर का मेटल है या कॉपर का है, बराबर, या एल्यूमिनियम का है, तो तीनों में जो resistance होगा वो डिफरेंट ही होगा, और ऑब्वियस सी बात है। टेम्परेचर, टेम्परेचर ये कहता है कि भाई प्योर मेटल अगर है, जैसे प्योर सिल्वर है या प्योर कॉपर का वायर है, तो अगर हमने टेम्परेचर बढ़ाया तो resistance बढ़ेगा, और हमने टेम्परेचर घटाया तो resistance घट जाएगा, ये बात कह रहा है। लेकिन वही जो एलॉयज है, एलॉय के ऊपर टेम्परेचर का कोई फर्क पड़ने वाला, आप बढ़ाओ आप घटाओ, उससे उसके resistance के ऊपर कोई फर्क पड़ने वाला नहीं है।
नहीं है।
Is that clear? तो चलो अब चल चलते हैं यहाँ पर। अब हम एक बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक इंट्रोड्यूस करें, resistivity. इसके ऊपर डेरिवेशन भी आता है कि आप resistivity का एक फॉर्मूला डिराइव करो, आप एक फॉर्मूला बनाओ, आपको यहाँ तक पहुँचने होते हैं, और इसके सिग्निफिकेंस बाद में जो भी पार्ट बाय पार्ट क्वेश्चन पूछेगा उसको आंसर देना होता है। तो हम ये कहते हैं कि भाई मैथमेटिकली हमको तो यहाँ से दो चीज़ मालूम पड़ा कि जो हमारा resistance है कंडक्टर का वो डायरेक्टली डिपेंड करता है length of the conductor, length जितना बड़ा होगा resistance उतना ज़्यादा होगा, और जो resistance है वो इन्वर्सली डिपेंड करता है एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। अभी फिलहाल एरिया ले रहा हूँ, बाद में मैं रेडियस और डायमीटर पे बाद में आ जाता हूँ। तो resistance is inversely proportional to area, यानी एरिया बढ़ेगा तो resistance कम होगा, एरिया कम होगा तो resistance बढ़ेगा। अब इन दोनों को अगर मैं कंबाइन कर दूँ तो मुझे मिलेगा कि R is directly proportional to length upon area. अब यहाँ पर भी क्या है, प्रोपोर्शनलिटी है, तो जब प्रोपोर्शनलिटी होता है तो क्या आता है, इक्वल टू, और इक्वल टू आएगा तो उसके साथ कौन आएगा, एक कांस्टेंट, एक प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट। तो यहाँ पर ये जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है इसे हम रो कहते हैं, आर एच ओ रो।
अरे बराबर है। So rho is the proportionality constant here, is that clear? तो यहाँ से R is equal to rho into length upon area, ये आपका बन गया resistance का एक और फॉर्मूला। समझ में आ गया बच्चों? अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे रो कौन है? It is the proportionality constant, जिसे, जिसका नाम क्या है?
Resistivity.
Resistivity. ये जो रो है यही है प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट जिसका नाम है resistivity. Is that clear? अब इस चीज को अगर हमने रीअरेंज कर दिया, किसको? ये थर्ड वाले इक्वेशन को, ये थर्ड वाले इक्वेशन को अगर हमने रीअरेंज कर दिया तो resistivity को वहीं छोड़ दो, ए जाके आर से मल्टीप्लाई हो जाएगा और एल जाके आर ए से डिवाइड हो जाएगा, तो रो क्या हो जाएगा? R into A upon L. तो ये बन गया resistivity का फॉर्मूला, बराबर है। अब इसका हमें, अ, सिग्निफिकेंस फाइंड करना है, इनको ढूंढना है। तो हम क्या अज्यूम कर लेते हैं, हम ऐसा अज्यूम कर लेते हैं, मान लेते हैं ये एरिया है, तो एक ऐसा रॉड है जिसका एरिया जो है वो वन मीटर स्क्वायर का एरिया है। एक ऐसा रॉड जिसका एरिया कितना है?
One meter.
वन मीटर स्क्वायर का, और उसका लेंथ कितना है? वन मीटर का, बराबर।
One meter.
तो ये फॉर्मूला के अंदर अगर एरिया की जगह आप वन लिख दोगे न्यूमेरिकली, लेंथ की जगह भी वन लिख दोगे न्यूमेरिकली, तो वन वन क्या हो जाएगा?
Cancel.
कैंसिल। इधर क्या बचेगा?
R.
इधर क्या बचेगा?
Rho.
रो।
Proportionality constant.
तो आपका रो और resistance क्या हो जाएगा?
Equal.
इक्वल हो जाएगा। यानी कि अगर कोई ऐसा कंडक्टर है, कोई ऐसा रॉड है जिसका एरिया वन मीटर स्क्वायर है, जिसका लेंथ वन मीटर है, तो उसका resistivity और resistance न्यूमेरिकली इक्वल हो जाएंगे।
One meter.
So the resistance of the conductor is numerically equals to its resistivity when the area of cross section of the conductor is one meter and the length of the conductor is, uh, area of cross section is one meter square and the length is one meter.
One. One meter.
Is that clear? Okay, तो इसी बात को यहाँ कहा जा रहा है कि the resistivity of the substance is numerically equal to the resistance of the rod. Resistivity is equal to resistance of a rod of that substance which is 1 meter long and 1 square meter in cross section. Is that clear? अब इसके बाद हम आगे का देखते हैं। सो नाउ हम लोग resistivity का एसआई यूनिट फाइंड करेंगे, बराबर है। तो resistivity का एसआई यूनिट कैसे फाइंड होगा गाइस? तो सबसे पहले resistivity का फॉर्मूला लिख दो। तो उसका फॉर्मूला क्या है? रेडियल, अ, ये क्या है? Resistance into area of cross section upon length. तो SI unit of resistivity is equal to SI unit of resistance into SI unit of area of cross section and upon
Area. Length.
SI unit of length.
SI unit of length. Now SI unit of resistance we have seen in the Ohm's law, या resistance वाले टॉपिक में देखा हमने कि वो तो ओम्स होता है, एरिया का ऐसा यूनिट मीटर स्क्वायर, तो ये मीटर स्क्वायर, और लेंथ का ऐसा यूनिट मीटर, तो ये मीटर और मीटर स्क्वायर कैंसिल, तो क्या बचा?
मीटर कैंसिल
ओम्स मीटर। तो ये resistivity का ऐसा यूनिट है ओम्स मीटर, या सिंपली ये जिसमें हमने बोला था ओमेगा बोल दिया था, सिग्मा बोला था, ओमेगा मीटर, ये जो साइन है उसका ओमेगा मीटर या ओम मीटर, ठीक है।
ओमी हाँ हाँ दो मीटर
तो क्या नोट करना है भाई यहाँ पर? नोट ये करना है कि यहाँ पर आप बोलोगे कि resistivity जो है ना सर, एरिया पे भी डिपेंड कर रहा है और लेंथ पर भी डिपेंड कर रहा है, साथ में साथ resistance पे भी डिपेंड कर रहा है, बराबर है। पर resistivity का ये जो फॉर्मूला है इस पर डिपेंडेंट नहीं होता है, ये सिर्फ फर्क याद रखो। बाकी सब जो फॉर्मूला पढ़े उसमें सबका डिपेंडेंस है, resistance का भी डिपेंडेंस है, पोटेंशियल डिफरेंस का भी डिपेंडेंस है, करंट का भी डिपेंडेंस है, पर ये resistivity वाले फॉर्मूला में resistivity का इन किसी पर भी डिपेंडेंस नहीं है।
नहीं है।
तो resistivity किन बात पे डिपेंड करता है? तो दो ही चीज़ों पे डिपेंड करता है, nature of the material, nature of the यानी वो मटीरियल पे डिपेंड करता है, और दूसरा टेम्परेचर पर।
Material
किस पर?
टेम्प
बाकी किन, ये बड़ा इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कहीं कहीं किसी और चीज़ पे डिपेंड नहीं करता है, ये सिर्फ दोनों चीज़ों पे डिपेंड करता है, एक आपका नेचर ऑफ द मटीरियल और दूसरा temperature.
temp
Is that clear? Because it is nothing but a material constant. तो याद रहे भाई, यहां से कोई भी रिलेशन resistivity को लेके मत बनाना, बराबर। अब यहां पर चलते हैं, तो ये फिजिकल सिग्निफिकेंस हमको resistivity से क्या समझ में आया? यानी देखो मेन चीज़ है, हम resistivity पढ़ रहे हैं, resistance पढ़ रहे हैं, तो ना बड़ा ही क्लोजली कनेक्टेड है, तो इनके बीच का एक थोड़ा फर्क भी हमको समझना चाहिए, ठीक है। तो resistivity और resistance में हमें क्या फ़र्क समझ में आना चाहिए, मैं आपको समझाता हूँ। आप जब अपना resistivity का टॉपिक करोगे ना, तो उसके पीछे जस्ट एक टेबल है, उस टेबल में मेटल्स दिए हैं, एलॉयज दिए हैं, इंसुलेटर्स दिए हैं, और उन सब की resistivity का वैल्यू दिया है। तो आप ओपन करके देखोगे तो वहाँ पर एक कॉपर होगा, कॉपर की resistivity 1.69 point six nine into ten raise to minus eight ohm metre है, ये उसकी resistivity है, बराबर है।
ohm metre
इसका मतलब क्या है, इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस ये है कि अगर मैं एक कॉपर का वायर लेता हूँ, एक रॉड लेता हूँ जिसका लेंथ वन मीटर है और उसका area of cross section one metre square है, बराबर, तो ऐसा कॉपर का वायर का resistance भी 1.69 point six nine into ten raise to minus eight ohm हो जाएगा। आए बात समझ में? Is that clear? तो ये है relation between resistivity and resistance of the conductor. Guys ये जो टेबल दिख रहा है इसमें बड़ा क्वेश्चन आता है। आप देखोगे कि तीन चार साल, मतलब पिछले दस साल में देखेंगे तो तीन चार साल पिछले इन्होंने इसके ऊपर सवाल पूछे, बोर्ड क्वेश्चन वालों ने सवाल पूछे। इसमें क्या करते हैं लोग, और इसमें थोड़ा कंफ्यूजन भी है, ऐसा नहीं कि बड़ा क्लैरिटी है, बराबर, इसमें थोड़ा कंफ्यूजन भी होता है, इसमें बड़ा बड़ा क्लैरिटी नहीं है, लेकिन बात समझो आप लोग, ठीक है। इसमें क्या दे देंगे, वो बोल देंगे कि मटेरियल ए है उसका रेजिस्टेंस का कुछ वैल्यू, resistivity का वैल्यू दे देंगे, एक मटेरियल बी दे देंगे उसकी भी resistivity की वैल्यू दे देंगे, और एक मटेरियल सी दे देंगे उसकी भी resistivity की वैल्यू दे देंगे, और बोलेंगे भाई क्लासीफाई करो कि इनमें से कौन सा इंसुलेटर है, कौन सा कंडक्टर है और कौन सा एलॉय है। बराबर है गाइस। अब आप अपने टेबल का मर्क्यूरी और मैंगनीज को छोड़ दो, बराबर है, तो बाकी जितने भी मेटल्स हैं उनकी जो resistivity है वो बड़ी कम है, बड़ी कम लो वैल्यू है। यानी रेंज देखो ten raise to minus eight, ten raise to minus eight, और यहाँ पर मैंने एक सिल्वर ले लिया वन पॉइंट सिक्स है, और आयरन ले लिया तो टेन है। आई बात समझ में आपने? तो ये, ये जो नंबर है ये भी छोटे हैं, और ये है ten raise to minus eight, ten raise to minus eight, ये नंबर भी छोटा है। लेकिन मैग्नी, अ, अपना मर्क्यूरी और मैंगनीज पर जाएँगे तो उनका नंबर काफ़ी बड़ा है और रेंज तो यही है। तो यहाँ पर हमारे पास कंफ्यूजन होता है, एलॉय जो है ये 44 है, 110 है, देखो ये नंबर बढ़ गया, पावर तो वही है ten raise to minus eight, ten raise to minus eight, लेकिन जो नंबर है आगे वो थोड़ा बड़ा नंबर है। आई बात समझ में? तो यहाँ से मालूम पड़ सकता है आपको कि भाई ये एलॉयज हो सकते हैं, पावर में दोनों के फर्क नहीं है, ठीक है। तो आप देख लो नंबर भी छोटे हो, पावर जो है वो भी हमारा ten raise to minus eight हो, तो इंसुले वो कंडक्टर में आ जाएगा। एलॉय में नंबर थोड़ा बड़ा होना चाहिए और पावर तो ten raise to minus eight का ही होना चाहिए। समझ में आया? और उसके बाद जो इंसुलेटर्स है इनको क्लासीफाई करना बड़ा सिंपल है, क्योंकि इनका जो पावर होगा वो पॉजिटिव में होगा, तो वो वाला तो इंसुलेटर हो जाएगा। ऐसे ही सवाल के ये लोग तीन मार्क्स दे देते हैं, सिर्फ हम क्लासीफाई करते थे भाई कहाँ से है, इसके तीन नंबर मिल जाते हैं हमें। तो थोड़ा बड़ा उसको अच्छे से कर लेना और उसके ऊपर बहुत सारे क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लेना। अब चलते हैं हम लोग इन, इन चीज़ों से हमने फॉर्मूला क्या बनाया। तो यहाँ पर हम resistivity को तो कंपेयर कर नहीं पाएँगे, मैंने पहले बताया resistivity से कोई रिलेशन नहीं बनेगा, पर जो resistance है वहाँ से रिलेशन बन सकते हैं। resistance का रिलेशन देखो, ये एन जो लिख रहा हूँ मैं न्यू लिख रहा हूँ, और ये ओ लिख रहा हूँ मैं ओल्ड लिख रहा हूँ, यानी सम के अंदर resistance का पहले का कुछ वैल्यू होगा और नया वाला वैल्यू फाइंड करने बोला, पहले का कुछ है नया वाला फाइंड करने बोला, तो हम, हमें क्या फाइंड करना है कि जो कंडक्टर है, कंडक्टर का लेंथ कैसे चेंज कर रहा है, पहले लेंथ क्या था अब लेंथ क्या है, उनका रेशियो ले लो। जैसे बोला the new length becomes twice the old length, तो न्यू लेंथ, न्यू लेंथ क्या हो रहा है, ट्वाइस ओल्ड लेंथ। एग्जाम्पल के लिए न्यू लेंथ क्या हो रहा है, ट्वाइस ओल्ड लेंथ, तो new length upon old length क्या हो जाएगा, टू बाई वन। तो इस तरह से दिमाग को इस्तेमाल करके जो सम में दिया है ये रेशियो निकाल लेने का, तो यहाँ पर वो रेशियो का वैल्यू टू बाई वन आ जाएगा। दूसरा एरिया का बदलाव दे दिया कि area changes by this much, तो नया वाला एरिया देखो, नया वाला एरिया कितना गुना ओल्ड वाले एरिया का चेंज हो रहा है, फिर उसका रेशियो निकाल लो, वो वैल्यू को दोनों इधर पुट करो, बराबर है, बाद में आर ओल्ड को उधर मल्टीप्लाई करो, नया वाला resistance मिल जाना है आपने, बराबर है। और अगर इसका वैल्यू दे दिया है तो इसमें से कोई एक गायब करेगा, फिर उसका फाइंड करने का, वैल्यू पुट करने का, आंसर गेट करने का। सिमिलरली अगर एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन नहीं दिया, आपको रेडियस में और डायमीटर में डील करने बोल दिया, तो उसका फॉर्मूला थोड़ा ऐसा चेंज हो जाएगा।
R N upon R O. यहाँ पर देखो resistance जो है लेंथ के साथ डायरेक्ट है, तो एन के साथ लेंथ में एन आएगा और ओ के साथ लेंथ का ओ आएगा, पर resistance जो है वो एरिया के साथ इनवर्स है, इनवर्स, तो एन ऊपर तो इसका एन नीचे, और इसका आर नीचे तो इसका आर, सॉरी इसका ओ नीचे तो इसका ओ ऊपर। वैसे देख लो रेजिस्ट रेडियस में भी वही रहेगा, resistance का न्यू ऊपर है, रेडियस का न्यू नीचे है, resistance का ओल्ड नीचे है, रेडियस का ओल्ड ऊपर है। लेंथ में जैसा इसका वैसा इसका, पर रेडियस में, डायमीटर में और एरिया में उसका उल्टा। आया समझ में? तो ये फॉर्मूला खाली आप लिख के रख लेना, इसके ऊपर मैं बहुत सारे सम्स कराऊंगा ना, तो आपको आइडिया लग जाएगा कि सम्स इसमें कैसे सॉल्व होते हैं। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा टॉपिक था हमारा resistivity के ऊपर and factors affecting resistance of the conductor.